Welcome back, स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल वसीम। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपनी इग्नू की ऑनलाइन एडमिशन का फॉर्म फिल कैसे करोगे। मैं इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाऊंगा कि आप अपने इग्नू की ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म जो है वो फिल कैसे करोगे। और साथ में आप किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हो, चाहे आप बीएजी के लिए एडमिशन करना चाहते हो, चाहे आप बीए के लिए एडमिशन करना चाहते हो या पीजी के लिए, तो इस वीडियो में मैं आपको step by step full process दिखाऊंगा कि आप अपना एडमिशन फॉर्म फिल कैसे करोगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आपको आना होगा अपने मोबाइल फोन के ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा इग्नू। इग्नू सर्च करने के बाद आपके सामने इग्नू का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो शो हो जाएगा। उसके बाद आपको इग्नू द पीपल यूनिवर्सिटी इस पे क्लिक करना है। इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर ऑनलाइन इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड ऑप्शन शो हो रहा है फ्रेश एडमिशन का, तो आपको यहाँ पे फ्रेश एडमिशन पे क्लिक करना है। फ्रेश एडमिशन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका जो Admission portal है जुलाई 2022 का, तो वो ओपन हो जाएगा। चाहे आप किसी भी प्रोग्राम के लिए आप अपनी एडमिशन करना चाहते हो तो यहाँ से आप किसी भी प्रोग्राम में आप अपनी एडमिशन कर सकते हो। चाहे आप अगर जनवरी सेक्शन में वीडियो देख रहे हो तो प्रोसेस जो है वो बिल्कुल इग्नू का सेम रहेगा। चाहे आप कभी भी वीडियो देख रहे हो तो आपको ये वीडियो बिल्कुल प्रोसेस सेम रहेगा और इग्नू का जो प्रोसेस एडमिशन का है वो बिल्कुल सेम है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड और कैप्चा डाल के लॉगिन कर देना। अगर आप न्यू कैंडिडेट है, फ्रेश एडमिशन करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे click here to new registration पे क्लिक करना होगा। Click here to new registration पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना यूजर नेम एक क्रिएट करना होगा। आपको जो चॉइस होगी आप वो यूजर नेम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे applicant full name as per educational documents fill करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे री एंटर अपनी ईमेल आईडी करनी होगी। उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा जिसमें कैपिटल लेटर और स्पेशल लेटर्स होने चाहिए, तो आपको वो क्रिएट करना होगा। उसके बाद आपको एक मोबाइल नंबर देना होगा। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना होगा। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा your account is credit successfully, please log in and apply in program. उसके बाद आपकी जो न्यू रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद आपने जो यूजर नेम क्रिएट किया है और पासवर्ड किया है, यहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको लॉग इन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दी गई है। पहला जो इंस्ट्रक्शन है आपको, यहाँ पे आपको एक स्कैन it photograph अपना लेना होगा जो कि आपका साइज इसमें लेस देन सौ के बी रहेगा। उसके बाद आपको एक स्कैन it signature देनी होगी जिसका साइज आपका लेस देन हंड्रेड के बी रहेगा। उसके बाद आपको scan it age proof upload करना होगा जो भी आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। उसके बाद आपको स्कैन it relevant जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे वो अपलोड करने होंगे। उसके बाद अगर आपके पास बीपीएल सर्टिफिकेट है, जैसे कि बीपीएल राशन कार्ड है, तो आप वो भी अपलोड कर सकते हो, या आप एससी, एसटी या ओबीसी कैटेगरी से है तो आप यहाँ से अपनी सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हो। इंस्ट्रक्शन रीड आउट करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे I have पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद पहले जो आपको यहाँ पे अपना नेम शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा मदर नेम। उसके बाद यहाँ पे आपको गार्डियन रिलेशन सेलेक्ट करना होगा। तो आपको यहाँ पे गार्डियन रिलेशन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको गार्डियन नेम फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंट्री अपनी सेलेक्ट ऑटोमेटिक आएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा कि आप अर्बन है, रूरल या ट्राइबल जो भी होंगे तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे माइनॉरिटी अपनी सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है। रिलीजन सेलेक्ट करने के बाद आप सिंगल हो, सोशल कास्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अल्टरनेट मेल फिल करना होगा। अल्टरनेट मेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपना अल्टरनेट मोबाइल नंबर फिल करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी अदर डिटेल्स फिल करनी है। आपको डिसेबिलिटी है या नहीं है, जो भी आपका होगा तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट स्टेटस सेलेक्ट करना है। आप अनएम्प्लॉयड हैं या इग्नू रेगुलर एम्प्लॉय है तो आपको यहाँ पे जो भी आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस होगा वो सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी स्कॉलरशिप डिटेल्स सेलेक्ट करनी है। अगर आपने आपको कहीं से स्कॉलरशिप मिलता है तो आपको वो अपनी डिटेल्स यहाँ से फिल करनी होगी। उसके बाद सारी डिटेल्स फिल करने के सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो फिल हो जाएगी। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। अगर आपको इसमें कोई गलती हुई होगी तो आपको यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी प्रोग्राम डिटेल्स फिल करनी है।
तो आपको पहले नंबर यहाँ पे अपना प्रोग्राम टाइप सेलेक्ट करना है। आप बैचलर डिग्री के लिए अप्लाई करना चाहते हो या सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना चाहते हो या डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना चाहते हो या आप मास्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो। अगर आप बीए या बीएजी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे बैचलर सेलेक्ट करना होगा। अगर आप पीजी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे मास्टर्स सेलेक्ट करना होगा। तो आज आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा कि आप अपनी बैचलर प्रोग्राम की इग्नू की एडमिशन कैसे करोगे। तो आपको यहाँ पे बैचलर सेलेक्ट कर देना है, जो भी आपका प्रोग्राम टाइप होगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, यहाँ पे आपको मोड ऑफ स्टडी सेलेक्ट करना है। तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक ऑप्शन आ जाएगा ओडीएल, तो आपको यही सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना प्रोग्राम इनरोलमेंट सेलेक्ट करना है कि आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हो, बीएजी, जो जिस भी प्रोग्राम के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना रीजन कोड सेलेक्ट करना होगा कि आपका रीजन कोड क्या है। तो आपको यहाँ पे अपने सारे रीजन कोड्स चेक करने होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है जो भी आपका रीजनल सेंटर आप रखना चाहते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टडी सेंटर अपना सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे आपको कोड भी दिए हैं और साथ में आपका नेम भी दिया है। जो भी आपका कॉलेज नज़दीक पड़ता है, स्टडी सेंटर नज़दीक पड़ता है, तो आप वही सिलेक्ट करना है। वो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मीडियम सेलेक्ट करना है। आप इंग्लिश अपना मीडियम रखना चाहते हो या हिंदी, जो भी आपकी चॉइस होगी तो आप वो सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको बोल रहा है are you already student of IGNOU or other program. अगर आप ऑलरेडी स्टूडेंट हो इग्नू के तो आपको यस कर देना, अगर नहीं तो आपको नो करना है। नो करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो प्रोग्राम डिटेल्स है वो फिल हो जाएगी। अगर आपको इसमें कोई चेंजिंग करनी है तो आपको यहाँ पे एडिट करना होगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी रेलेवेंट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। तो आपको यहाँ पे अपनी रिलेवेंट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको अपने मेन सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं जो आपने टेन प्लस टू में रखे हैं। जो भी आपने मेन सब्जेक्ट रखे होंगे, science, other, biology, English, commerce, जो भी आपने रखा होगा तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करना है कि आपने ट्वेल्थ कब किया है। तो ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डिवीजन सेलेक्ट करना होगा। डिवीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपने परसेंट सेलेक्ट करने होंगे कि आपने कितने परसेंट लिए हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना कोड, बोर्ड का जो कोड है वो सिलेक्ट करना होगा, जिस भी बोर्ड से आपने पास किया है। अगर इसमें आपका जो बोर्ड है वो नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे last option not list, not listed in this list आपको ये सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना बोर्ड नेम एंटर करना होगा और बोर्ड रोल नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स हैं जो है वो आपके सामने आ जाएगी। उसके बाद अगर आपको कोई गलती लगी है तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हो, नहीं तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक उसके बाद आपको स्टडी मटेरियल टाइप सेलेक्ट करना होगा। अगर आप पहला ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तो उसमें आपका जो स्टडी मटेरियल है उसमें डिजिटल फॉर्म में आपको 15% डिस्काउंट मिलेगा प्रोग्राम फी में। अगर आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तो आपको इसमें स्टडी मटेरियल जो है वो आपके बाय पोस्ट कर दिया जाएगा, तो उसमें आपको जो 15% का डिस्काउंट है वो नहीं मिलेगा। जो भी आपकी चॉइस रहेगी, आप अपना मटेरियल मंगाना चाहते हो या नहीं, तो आपको अपने चॉइस के हिसाब से सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे दो जो सब्जेक्ट आ रहे हैं वो कंपलसरी आ रहे हैं। उसके बाद थर्ड वन जो है वो आपको सिलेक्ट करना है। जो भी आपको सब्जेक्ट आपको अच्छा लगे या आप उसमें अच्छा पढ़ते हो तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको फोर्थ सब्जेक्ट जो है वो स्किल होगी, तो आपको ये भी सिलेक्ट कर देनी है। स्किल सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सेकेंड सेमेस्टर के लिए आपको फिर से दो जो है वो कंपलसरी सब्जेक्ट होंगे। जो भी आपने डिसिप्लिन पीछे से सिलेक्ट किया है तो उसमें आपको चार कंपलसरी सब्जेक्ट मिलते हैं और चार जो है वो आपको सिलेक्ट करने होते हैं। तो उसके बाद आपको अपना सातवां जो सब्जेक्ट है वो सेकंड सेम का वो सिलेक्ट करना होगा। जो भी आपका यहाँ पे सब्जेक्ट अच्छा लगे वो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो लास्ट स्किल अनाउंसमेंट कोर्स है तो आपको वो भी सिलेक्ट कर देना है। अपने सब्जेक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अगर अपने सब्जेक्ट चेंज करने होंगे तो आपको एडिट करना होगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना एड्रेस फिल करना होगा। जो भी आपका एड्रेस लाइन वन होगा और एड्रेस टू होगा। उसके बाद आपको अपनी सिटी फिल करनी है, उसके बाद आपको स्टेट और उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट और उसके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड। पिन कोड जो है वो आपका मैंडेटरी है और आप अपने पिन कोड ध्यान से भरना, क्योंकि आपका जो स्टडी मटेरियल है वो बाय पिन कर दिया जाता है और आपके एड्रेस पे आपका जो स्टडी मटेरियल है वो आ जाता है। करस्पॉन्डेंस डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पहले नंबर अपना फोटो अपलोड करना होगा। उसका जो मिनिमम साइज है वो 10 के बी रहेगा और मैक्सिमम जो साइज है वो 100 के बी रहेगा। उसके बाद आपको सिग्नेचर अपनी अपलोड करनी है। इसका भी जो साइज है वो सेम रहेगा, 10 के बी मिनिमम साइज और मैक्सिमम साइज जो है वो 100 के बी रहेगा आपको अपनी सिग्नेचर का। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी मैट्रिकुलेशन मार्कशीट अपलोड करनी है, जिसका साइज 10 के बी मिनिमम रहेगा और मैक्सिमम फाइल साइज जो है वो 200 के बी रहेगा। इसमें जो एक्सेप्टेड फॉर्मेट होगा वो जेपीजी, जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट में आप अपलोड कर सकते हो। आपका सिग्नेचर और जो फोटो है वो जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में ही सिलेक्ट करना होगा आपको। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर 10+2 मार्कशीट भी अपलोड करनी है, 10+2 मार्कशीट का जो साइज है वो सेम रहेगा, आपका मिनिमम 10 के बी रहेगा और मैक्सिमम 200 के बी रहेगा। उसके बाद अगर आपके पास अदर डिटेल्स है तो आपको यहाँ से अपलोड कर देनी है।
उसके बाद यहाँ पे एक एक सेलेक्ट करके आपको अपलोड करनी है, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करना है। सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको स्टार्ट अपलोड पे क्लिक करना है। स्टार्ट अपलोड पे क्लिक करने के बाद फिर से आपको सिग्नेचर सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करना है और फिर से अपनी सिग्नेचर सेलेक्ट कर देनी है। फिर से सिग्नेचर सेलेक्ट करने के बाद आपको स्टार्ट अपलोड पे क्लिक करना है। स्टार्ट अपलोड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मैट्रिकुलेशन मार्कशीट सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप अपनी सारे फोटो, सिग्नेचर, मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट और 10+2 सर्टिफिकेट अपलोड कर दोगे। तो उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपको अपनी डिटेल्स चेक करनी है कि आपने अपना नेम एंटर सही किया है और आपको अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पे चेक करनी होगी। अगर आपको कोई गलती लगी होगी तो आपको यहाँ पे मॉडिफाई द सेक्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे अपनी प्रोग्राम डिटेल्स शो हो जाएगी। अगर इसमें भी आप चेंजिंग करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे मॉडिफाई द सेक्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स शो हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने कोर्स डिटेल्स जो भी आपने बैचलर ऑफ आर्ट्स के लिए सिलेक्ट किया है तो वो शो हो जाएंगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप अपना फोटो जो है वो यहाँ से व्यू कर सकते हो। उसके बाद आप अपनी जो सिग्नेचर है वो भी व्यू कर, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो फी डिटेल्स है वो शो हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी जो फी है वो ऑनलाइन पे करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको accept and proceed for payment पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे शो हो रहा है आफ्टर सबमिशन, जो आप अपना फॉर्म जो है सबमिट कर देते हो तो आपको उसमें कोई चेंजेस करने के लिए अलाउड नहीं किया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे गो टू पेमेंट गेटवे पे क्लिक करना है। पेमेंट गेटवे पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो बैंक डेबिट कार्ड होगा या नेट बैंकिंग, यूपीआई जो भी आपके पास अवेलेबल होगा पेमेंट के लिए तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। जैसे आपके पास नेट बैंकिंग हो या अदर बैंक डेबिट कार्ड हो या HDFC bank credit card या डेबिट कार्ड होगा, जो भी आपके पास अवेलेबल होगा पेमेंट ऑप्शन तो आपको वो सिलेक्ट कर देना है। वो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना card number, expiry date, CVV या नेम ऑफ कार्ड, तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी सारी डिटेल्स फिल करनी होगी। उसके बाद आपको जब आप अपनी पेमेंट जो है वो कंप्लीट कर दोगे, पेमेंट कंप्लीट करने के बाद आपका जो रिसिप्ट है वो जनरेट हो जाएगा। रिसिप्ट जनरेट होने के बाद आपको 10 से 15 दिन के बाद एक ईमेल आएगा इग्नू की तरफ से कि आपकी जो एडमिशन है वो प्रोविजनली कंफर्म कर दी है। उसके बाद आपको अपना आईडी कार्ड भी आ जाएगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। और ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी दोस्तों वीडियो? लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि और भी इग्नू रिलेटेड कंटेंट आपको मिल सके। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।